तो दोस्तों, आज तारीख हो गई है 9 सितंबर 2023 की, साथ ही में दिन है शनिवार का। तो आइए बिना देर किए फटाफट से जानते हैं aaj ki taza khabarein और मुख्य समाचार। तो देखिए आज के मुख्य समाचार की पहली बड़ी खबर, पंजाब में जी ट्वेंटी के विरोध में सड़कों पर उतरे किसान, केंद्र सरकार की नीतियों के खिलाफ नब्बे जगहों पर प्रधानमंत्री मोदी के पुतले जलाए। जी हाँ, पंजाब के किसान और मजदूर दिल्ली में हो रहे जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के विरोध में अभी हाल ही में बीते रोज प्रदर्शन किया। किसानों का ये गुस्सा केंद्र सरकार के खिलाफ है। जानकारी के मुताबिक किसान नेताओं का कहना है कि केंद्र सरकार की देश विरोधी नीतियां देश को गुलामी की तरफ ले जा रही हैं। पंजाब में नब्बे जगहों पर प्रधानमंत्री मोदी के पुतले जलाए गए, जिसपे जी ट्वेंटी भी लिखा हुआ था। साथ ही में आपको ये भी बता दें कि किसानों का कहना है जो राष्ट्र इस सम्मेलन में शामिल हो रहे हैं, यानी कि जितने भी देश, तो उनका पूरी दुनिया के पचहत्तर फीसदी आर्थिक स्रोतों पर कब्जा है। वो भारत में भी हवाई मार्ग से लेकर समुद्री मार्ग, साथ ही में खनन इत्यादि पर कब्जा करना चाहते हैं। दूरसंचार, रेलवे तो पहले ही बिक चुके हैं। साथ ही में किसानों ने कहा कि ये सब केंद्र की narendra modi की सरकार की वजह से होने जा रहा है। दोस्तों, कुल मिलाकर आसान शब्दों में कहें तो किसानों का ऐसा मानना है कि जी ट्वेंटी सम्मेलन में जो भी बड़े बड़े देश शामिल हो रहे हैं, तो ये ऐसे देश है जिनका पूरी दुनिया में पचहत्तर फीसदी हिस्सों पर कब्जा है, खास करके स्रोतों को लेकर, संसाधनों को लेकर। तो ऐसे में किसानों का कहना है कि आने वाले दिनों में ये देश मिलकर हमारे देश की भी कई चीजों पर कब्जा कर लेंगे, यानी कि कई चीजें खरीद लेंगे। जैसे कि किसानों ने बताया कि दूरसंचार और रेलवे तो पहले ही बेचा जा चुका है। देखिए अगली खबर, गाजियाबाद नोएडा में डॉग अटैक के रोजाना चार सौ केस सामने आ रहे हैं, यानी कुत्ता काटने के सड़कों पे है सवा लाख आवारा कुत्ते। जी हाँ, गाजियाबाद नोएडा यूपी के सबसे उभरते शहर हैं, लेकिन अब ये डॉग अटैक की घटनाओं को लेकर काफी सुर्खियों में है। यहाँ हर दिन तकरीबन चार सौ लोग डॉग अटैक का शिकार होते हैं। यही नहीं, इन शहरों में सड़कों पे सवा लाख से ज्यादा कुत्ते टहल रहे हैं। इनमें से आधे से ज्यादा की तो नसबंदी भी नहीं हुई है। शायद आपको पता होगा कि अभी हाल ही में एक बाप ने अपने बेटे को खो दिया। बात यह है कि दो तीन महीने पहले एक चौदह साल के बच्चे को कुत्ते ने काट लिया था, लेकिन उसने डर के मारे घर पे नहीं बताया और उसको रेबीज हो गया। दोस्तों, आपको बता दें रेबीज एक ऐसी बीमारी है जिसकी कोई भी दवा नहीं है, जिसका कोई भी इलाज नहीं है। अगर उसका इन्फेक्शन बहुत ज्यादा बढ़ जाता है तो इसी की वजह से अभी हाल ही में उस बच्चे ने दम तोड़ दिया। इसके अलावा भी कई ऐसे मामले सामने आते रहते हैं। देखिए अगली खबर, कोर्ट ने एएसआई को ज्ञानवापी सर्वे के मामले में चार हफ्ते और दिए, साथ ही में छह अक्टूबर तक मांगी रिपोर्ट। जी हाँ, ज्ञानवापी सर्वे को लेकर जिला कोर्ट में अभी हाल ही में बीते शुक्रवार को सुनवाई हुई। कोर्ट ने एएसआई टीम को चार हफ्ते में सर्वे करने का आदेश दिया है। इसके साथ ही कोर्ट में सर्वे की रिपोर्ट छह अक्टूबर तक पेश करने का आदेश दिया गया है। दोस्तों, आप नहीं जानते हैं तो आपको बता दें ये पूरा मामला वही है कि ज्ञानवापी में जो मस्जिद है, जिसको लेकर हिंदू पक्ष का ये कहना है कि यहाँ पे पहले मंदिर था, लेकिन बाद में मस्जिद बनाई गई। हालांकि मुस्लिम पक्ष का कहना है कि ऐसा कुछ भी नहीं है, तो इसी की वजह से इसका सर्वे हो रहा है। इस सर्वे के दौरान कार्बन डेटिंग वगैरह भी करवाई जा सकती है, ताकि जिसके जरिए ये पता चल सके कि यहाँ पे जो पत्थर लगे हुए हैं या जो बाकी कई और चीजें हैं तो मस्जिद के बनने से पहले की हैं या फिर उसके बाद की। अगर यहाँ के दरो दीवार और बाकी चीजें मस्जिद से बनने के पहले की होंगी तो फिर हिंदू पक्ष का जो दावा है वो थोड़ा मजबूत हो जाएगा। लेकिन यहाँ की सभी चीजें अगर मस्जिद के समय की बनी होंगी तो फिर मुस्लिम पक्ष का दावा मजबूत हो जाएगा। कुल मिलाकर आसान शब्दों में कहें तो आने वाले दिनों में छह अक्टूबर को जो रिपोर्ट पेश की जाएगी तो उसके बाद काफी हद तक ये पता चल जाएगा कि ज्ञानवापी में जो मस्जिद है तो सच में मस्जिद है या वहाँ पे पहले मंदिर था। देखिए अगली खबर, अमेरिका के राष्ट्रपति से हुई पीएम मोदी की बातचीत। पीएम मोदी ने कहा कई अहम मुद्दों पर हुई बात, दोनों देशों के रिश्ते ज्यादा मजबूत होंगे। जी अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन बीते शुक्रवार शाम को जी ट्वेंटी समिट में शामिल होने के लिए भारत पहुंचे। दिल्ली पहुंचने के बाद उन्होंने प्रधानमंत्री मोदी से मुलाकात की। इस मुलाकात पर पीएमओ ने कहा कि कई अहम मुद्दों पर बातचीत हुई है। दोनों नेता इस बात पर काफी फोकस कर रहे थे कि भारत और अमेरिका के रिश्ते मजबूत किए जाएं। जो बाइडेन ने अमेरिका से इकतीस ड्रोन खरीदने के लिए भारत के रक्षा मंत्रालय से अनुरोध पत्र जारी करने का स्वागत भी किया। बाइडेन से मुलाकात के बाद पीएम मोदी ने सोशल मीडिया पे कहा, राष्ट्रपति बाइडेन को सात लोक कल्याण मार्ग पर रिसीव करके खुश हूँ। हमारी मुलाकात काफी सार्थक रही। हमने कई अहम मुद्दों पर बातचीत की। दोनों देशों के बीच आर्थिक मुद्दों पर सहयोग बढ़ेगा। इसके साथ ही दोनों देशों के लोगों के बीच भी संपर्क बढ़ेगा। देखिए अगली खबर, कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष खड़गे को जी ट्वेंटी डिनर में नहीं बुलाने पर हुआ विवाद। तमिलनाडु के कांग्रेस नेता बोले, मोदी है तो मनु है। साथ ही में भूपेश ने कहा कि असहमति का सम्मान करें। जी हाँ, कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे को आज 9 सितंबर को होने वाले जी ट्वेंटी नेताओं के डिनर में नहीं बुलाया गया है। ये डिनर राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू देंगी। इस पर तमिलनाडु के कांग्रेस नेता मोहन कुमार मंगलम ने कहा है कि मोदी है तो मनु है। खड़गे को इसलिए नहीं बुलाया गया क्योंकि वो दलित हैं। वहीं छत्तीसगढ़ के सीएम भूपेश बघेल ने कहा कि असहमति का सम्मान किया जाना चाहिए। साथ ही में मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने कहा कि कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे को डिनर में न बुलाया जाना बेहद ही दुर्भाग्यपूर्ण है। विपक्ष की असहमति का सम्मान किया जाना चाहिए। आसान शब्दों में कहें तो सीएम भूपेश बघेल ने यह कहना चाहा कि अगर कोई आपके खिलाफ है तो उसका भी सम्मान करें। देखिए अगली खबर, ब्रसेल्स में बोले राहुल गांधी, भारत में गांधी गोडसे विजन की लड़ाई है। साथ ही राहुल गांधी ने कहा कि पीएम मोदी आईएनडीआईए गठबंधन से डरकर देश का नाम बदलना चाहते हैं। जी हाँ, कांग्रेस नेता राहुल गांधी इन दिनों यूरोप के दौरे पर हैं। अभी हाल ही में बीते शुक्रवार को ब्रसेल्स के एक प्रेस क्लब में राहुल गांधी ने कहा कि भारत में इस समय महात्मा गांधी और नाथूराम गोडसे के विजन के बीच लड़ाई हो रही है। लोकतंत्र और संस्थान पर हमला हुआ है, हिंसा भेदभाव बढ़ा है, अल्पसंख्यक, दलित, आदिवासी और निचली जातियों पर हमला किया जा रहा है। साथ ही में राहुल गांधी ये भी बोले कि अभी हाल ही में हमने जो विपक्षी गठबंधन बनाया है जिसका नाम आईएनडीआईए रखा है, तो इसी की वजह से प्रधानमंत्री मोदी डर गए हैं और इसीलिए वो देश का नाम बदलना चाहते हैं। देश के लिए जो इंडिया का शब्द इस्तेमाल होता है वो उसे हटा देना चाहते हैं। देखिए अगली खबर, इस्लामिक देशों ने कहा महिलाओं को शिक्षा का अधिकार दे अफगानी हुकूमत, तालिबान का इस पर आया जवाब, इस मामले में सब्र रखिए। जी हाँ, इस्लामिक देशों के संगठन ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कॉर्पोरेशन यानी कि ओआईसी का एक डेलीगेशन इन दिनों काबुल में है। ओआईसी मेंबर्स अफगानिस्तान की तालिबान हुकूमत पर वुमेन एजुकेशन शुरू करने का दबाव डाल रहा है, यानी कि महिलाओं को भी सही से पढ़ाया जाए। वहीं दूसरी तरफ तालिबान हुकूमत ने ओआईसी के मेंबर यानी कि कई सारे इस्लामिक देशों से कहा है कि उन्हें इस मामले में सब्र से काम लेना चाहिए। वैसे आपको बता दें इस मामले में लगभग तीन दिन से बातचीत की जा रही है तालिबान के साथ, लेकिन कोई भी बात फाइनल नहीं हो पाई है। दोस्तों आप नहीं जानते हैं तो आपको बता दें ओआईसी यानी ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कॉरपोरेशन पूरी दुनिया का एक ऐसा संगठन है जिसमें कई सारे इस्लामिक देश शामिल हैं। तो इसी संगठन ने ये कहा है कि तालिबान अफगान में जो महिलाएं हैं तो उनको पढ़ने का हक दे, इस पर बातचीत की जा रही है। हालांकि बातचीत तीन दिन से हो रही है लेकिन कोई भी नतीजा नहीं निकला है और तालिबान का इस पे कहना है कि सब्र से काम लीजिए। देखिए अगली खबर, प्यार में पार की हर बाधा, आकाश के इश्क में बरेली की इकरा बन गई है प्रीति, यानी कि मुस्लिम से हिंदू। जी हाँ, बरेली जिले के सिरौली की निवासी इकरा बी ने प्यार की खातिर धर्म परिवर्तन कर रामपुर के टांडा कस्बे के आकाश के साथ शादी कर ली है। बरेली के अगस्त मनु आश्रम पे पंडित के के शंखधार ने धार्मिक अनुसंधान संपन्न कराया। तो इसी की वजह से कहा जा रहा है कि सभी बाधाएं पार करके प्यार के लिए धर्म को छोड़ दिया है इकरा नाम की मुस्लिम लड़की ने। साथ ही में ये भी कहा जा रहा है कि मोहब्बत ने धर्म की दीवार तोड़ दी। बाकी दोस्तों आप भी इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं क्या इस तरह के मामले गर्व करने वाले होते हैं या इस तरह के मामलों पर आपका कुछ और ही सोचना है। आप अपनी बात को इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। आपके दिए गए जवाबों से काफी कुछ पता चलेगा। देखिए अगली खबर, रिलायंस ने एनवीडिया के साथ की पार्टनरशिप, दोनों कंपनियां मिलकर भारत में एआई इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करेंगी। तो रिलायंस कंपनी को लेकर ये एक बड़ी खबर आ रही है। देखिए अगली खबर, हिमाचल का किन्नौर जिला देश दुनिया से कटा, रामपुर किन्नौर नेशनल हाईवे के 200 मीटर हिस्से पे गिरा पहाड़, कई दिनों तक खुलने की नहीं है उम्मीद। जी हाँ, हिमाचल प्रदेश के किन्नौर के निगुलसरी में बीती रात पूरा पहाड़ सड़क पर गिर गया। इसके बाद हिमाचल का ट्राइबल जिला किन्नौर पूरी तरह से देश दुनिया से कट गया है, यानी कि ना तो यहाँ पे कोई आसानी से जा सकता है और न ही आ सकता है। बताया गया है अब इसे सही होने में कई दिनों का समय लगेगा। देखिए अगली खबर, दिल्ली एनसीआर में गर्मी से फिर मिली राहत, आज भी बरसेंगे बदरा। जी हाँ, बीते कई दिनों से गर्मी से परेशान दिल्ली एनसीआर वालों को बीते शुक्रवार को बारिश की वजह से कुछ राहत मिली। हवाओं ने मौसम को थोड़ा ठंडा कर दिया। अब मौसम विभाग ने आज और कल के लिए भी बारिश की उम्मीद जताई है। इसके अलावा भी दिल्ली के आसपास के जो राज्य हैं वहाँ पर भी बारिश की उम्मीद है, जैसे कि उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, हरियाणा, साथ ही में बिहार वगैरह में भी। ये जानकारी हमने आपको अपने बीते रोज के मुख्य समाचार में काफी विस्तार से दी थी कि आने वाले तीन दिनों तक उत्तर भारत में, साथ ही में मध्य भारत में और पूर्वी भारत में बारिश के आसार हैं। अब दोस्तों बारिश की बात चली है तो आइए आपको लगे हाथों बताते हैं कि खास आज 9 सितंबर 2023 को देश भर में कैसे रहेगा मौसम का हाल। तो मौसम विभाग के अनुसार अगले 24 घंटों के दौरान उत्तरी कोंकण और गोवा, साथ ही में दक्षिण और पश्चिम मध्य प्रदेश के कुछ हिस्सों में मध्यम से भारी बारिश हो सकती है। इसके अलावा छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश, विदर्भ, मध्य प्रदेश, बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा के कुछ हिस्से, पूर्वी गुजरात, साथ ही में तमिलनाडु में आज हल्की से मध्यम बारिश होने के साथ कुछ स्थानों पर भारी बारिश की संभावना है। इसके अलावा भी सिक्किम, पूर्व उत्तर भारत, दक्षिण आंतरिक कर्नाटक, केरल, उत्तर प्रदेश के पश्चिमी हिस्से, लक्षद्वीप, अंडमान निकोबार द्वीप समूह, इन सभी जगहों पर भी आज हल्की से मध्यम बारिश की संभावना है। इसके अलावा भी तमिलनाडु के आंतरिक भागों में आज हल्की बारिश की संभावना है। इसके अलावा भी रॉयल सीमा और दिल्ली एनसीआर के एक दो स्थानों पर आज हल्की बारिश की संभावना है। देखिए अगली खबर, अमिताभ बच्चन को भी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से डर लगता है, बोले एआई हमारी जॉब छीन लेगा, कहीं मुझे होलोग्राम में न बदल दिया जाए और मेरा काम वही करे। देखिए अगली खबर, खेसारी लाल यादव के खिलाफ दिल्ली हाई कोर्ट का फैसला, लगाया गया दो साल का बैन। आइए बताएं अधिक जानकारी। जी हाँ, दिल्ली हाई कोर्ट के ताजा फैसले से ये बात साफ हो गई है कि खेसारी लाल यादव आने वाले तीस सितंबर 2025 तक केवल ग्लोबल म्यूजिक जंक्शन कंपनी के लिए ही गाना गा पाएंगे। दिल्ली हाई कोर्ट के इस फैसले की बुनियाद वो कॉन्ट्रैक्ट है जो 27 मई 2021 को खेसारी लाल यादव और ग्लोबल म्यूजिक जंक्शन के बीच हुआ था। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार खेसारी लाल यादव को इस करार के तहत 30 महीनों में दो सौ गाने गाने थे, जिसके एवज में कंपनी ने उन्हें पाँच करोड़ रुपए भुगतान करने का वादा किया था। लेकिन सिंगर ने तीस महीने में सिर्फ़ नवासी गाने ही दिए। उन्हें लगा कि तीस महीने पूरे होने के बाद कंपनी के साथ उनका करार समाप्त हो जाएगा और वो अन्य कंपनियों के साथ भी सॉन्ग करने लगेंगे, यानी कि दूसरी कंपनियों के लिए भी गाना गाएँगे। तो अब इस मामले में कंपनी ग्लोबल म्यूज़िक जंक्शन ने इस करार को तोड़ने पे खेसारी लाल यादव के खिलाफ दिल्ली हाईकोर्ट में केस कर दिया है। आसान शब्दों में कहें तो आने वाले तीस सितंबर 2025 तक खेसारी लाल यादव को केवल इसी कंपनी के लिए गाने गाने होंगे। इसके बदले में उन्हें पाँच करोड़ रुपए भी दिए जा रहे हैं। देखिए अगली खबर, दुनिया में सबसे ज़्यादा मोबाइल सब्सक्राइबर जोड़ने वाला देश बना भारत। बीते जून के महीने में जोड़े सत्तर लाख नए ग्राहक। जी हाँ, भारत दुनिया में सबसे ज़्यादा मोबाइल सब्सक्राइबर जोड़ने वाला देश बन गया है। इस साल के दूसरे क्वार्टर में, यानी कि जुलाई से सितंबर में, भारत में सत्तर लाख से ज़्यादा मोबाइल सब्सक्राइबर बढ़े हैं। इस लिस्ट में चीन पचास लाख और अमेरिका तीस लाख ग्राहक के साथ तीसरे नंबर पर है। आसान शब्दों में कहें तो ये बताया गया है कि तीन महीनों के अंदर अकेला ऐसा देश भारत है जहाँ पर तीन महीने के अंदर सत्तर लाख से ज़्यादा लोगों ने मोबाइल को चलाना शुरू किया है, इसके सब्सक्राइबर बने हैं। देखिए अगली खबर, अंबाला में फौजी की लाश रेलवे ट्रैक पे मिली। आइए बताएँ अधिक जानकारी। जी हाँ, हरियाणा के अंबाला कैंट से लापता हुए सेना के लांस हवलदार पवन शंकर की लाश रेल पटरी से बरामद हुई है। ये शव कैंट रेलवे स्टेशन से मोहड़ा के बीच पटरी पे पड़ा था। अब इस मामले में हड़कंप मच गया है। साथ ही बताया गया ताज्जुब जब हुआ जब लांस हवलदार की पत्नी के मोबाइल पर व्हाट्सएप मैसेज आया जिसमें लिखा था कि आपके पति को खुदा के पास भेज दिया गया है, पाकिस्तान जिंदाबाद। शायद कोई यहाँ पे आतंकवाद का कनेक्शन है। देखिए अगली खबर, भारत पाकिस्तान मैच पे है बारिश का खतरा। अब इसके लिए रखा गया है रिज़र्व डे, यानी कि अगर 10 सितंबर को मैच रुकेगा तो ग्यारह से खेला जाएगा। जी हाँ, Asia cup super four stage में भारत और पाकिस्तान के बीच कोलंबो में मैच पूरा नहीं हो पाता है तो ग्यारह सितंबर को रिज़र्व डे रखा गया है। सुपर फोर स्टेज का तीसरा मैच भारत और पाकिस्तान के बीच कल दस सितंबर को श्रीलंका के कोलंबो में खेला जाएगा। अगर यहाँ पे कल बारिश हो जाती है तो ये मैच रद्द नहीं होगा, बल्कि ग्यारह तारीख को इसे दोबारा खेला जाएगा। तो क्रिकेट प्रेमियों के लिए ये बड़ी खबर है, खास करके उन लोगों के लिए जो लोग भारत पाकिस्तान के मैच का इंतज़ार बेसब्री से कर रहे हैं। अभी हाल ही में पिछली बार जो मैच हुआ था वो बारिश की वजह से रद्द हो गया था और दोनों टीमों को एक एक पॉइंट दे दिया गया था। देखिए अगली खबर, विकी कौशल और कैटरीना कैफ जल्द देने वाले हैं गुड न्यूज़। जी हाँ, अभी हाल ही में विकी कौशल की तरफ़ से कुछ ऐसे इशारे दिए गए हैं जिससे ये अनुमान लगाया जा रहा है कि विकी कौशल पिता और कैटरीना कैफ माँ बनने वाली है। हालांकि अभी इस बारे में खुलकर कोई भी ऑफिशियल तौर पर जानकारी नहीं आई है, ये केवल अंदाजे हैं। देखिए अगली खबर, जी ट्वेंटी के मेहमानों का स्वागत करेगी A I anchor. Ask Geeta tool से मिलेगा हर सवाल का जवाब। बीते पाँच हज़ार साल का भी इतिहास दिखाया जाएगा एआई के ज़रिए। जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं कि एआई की मदद से एक एंकर को तैयार किया गया है जो कि महिला एंकर है और ये देखने में बिल्कुल असली की तरह लग रही है। ये जी ट्वेंटी के मेहमानों का स्वागत करेंगी। देखिए अगली खबर, सारा अली खान के पड़ोसी बने कार्तिक आर्यन, मुंबई में खरीदा दस करोड़ का ऑफ़िस स्पेस। इसी बिल्डिंग में अमिताभ बच्चन का भी ऑफ़िस है। देखिए अगली खबर, ताजिया जुलूस के दौरान हुआ पथराव, भगवा झंडा दिखाया गया। आइए बताएँ अधिक जानकारी। जी हाँ, बिहार के भोजपुर में बीते गुरुवार रात ताजिया जुलूस के दौरान जमकर बवाल हुआ। ताजिया निकालने के दौरान एक ज्वेलरी शॉप की छत से भगवा झंडा लहराया गया। थोड़ी देर बाद कुछ लोगों ने पथराव कर दिया। इसके बाद ताजिया निकाल रहे लोगों ने भी पथराव करना शुरू कर दिया। ड्यूटी पे तैनात टाउन थाना अध्यक्ष संजीव कुमार समेत छह पुलिस वालों को भी चोट आई है। अब बाकी दोस्तों, वैसे तो हम ताजिया के बारे में जानते हैं कि ये मुहर्रम पे निकाली जाती है, लेकिन अभी हाल ही में कौन सा ताजिया जुलूस निकाला गया है इस बारे में मुझे कोई खास जानकारी नहीं है। अगर आपको कोई जानकारी है तो आप इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। देखिए अगली खबर, सोने चांदी के दाम में आई तेजी। आइए बताएं ताजा भाव। जी हाँ, सोने के दाम में अभी हाल ही में एक सौ छह रुपए की बढ़ोतरी दर्ज हुई है। इस बढ़ोतरी के बाद अब 10 ग्राम 24 कैरेट सोने की कीमत उनसठ हजार दो सौ पंचानवे रुपए हो गई है। वहीं अगर बात की जाए चांदी की, तो चांदी के दाम में भी एक सौ बयासी रुपए की तेजी देखी गई है। इस तेजी के बाद अब एक किलो चांदी की कीमत इकहत्तर हजार तीन सौ बावन रुपए हो गई है। तो दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आज की इस वीडियो से आपको काफी कुछ जानकारी मिली होगी। हम बस इसके बदले में आपसे इतना ही चाहते हैं कि आप इस वीडियो को लाइक कर दें और शेयर कर दें, क्योंकि आपका लाइक और शेयर करना ही होता है हमारी मेहनत का फल। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.